Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए पटेटो को किस तरीके से ग्रो किया जाता है। आप घर में अपने जो उगे हुए आलू होते हैं उन्हीं से जो है आप अपने गार्डन में, टेरेस गार्डन पे पटेटो को ग्रो कर सकते हैं। बहुत इजी से ग्रो हो जाते हैं ये। देखिए इस तरीके से जो आलू है, मैंने अभी ये काट के कुछ पीसेस उसमें से निकाले। इस तरीके से जो आलू होते हैं यहाँ पर इनकी आइज़ बन जाती है। ये देखिए, आपने देखा होगा कि अक्सर हमारी किचन में जो आलू रखे हुए होते हैं इस सीज़न में जो है वो ग्रो हो जाते हैं, क्योंकि इनका जो टाइम पीरियड्स होता है तो ये यहाँ से ग्रो होना स्टार्ट हो जाते हैं। यानी कि देखिए इस तरीके से मैंने अभी अपने पीसेस को सुबह जब किचन में काम कर रही थी तो मैंने काट करके ये पीसेस पानी में रख दिए थे थोड़ी देर के लिए कि अब मैं इन्हें जो है सॉइल के अंदर ग्रो कर दूँगी। और जो बाकी बचा हुआ पटेटो आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं है और आप उसको ले सकते। देखिए आलू आपका ख़राब नहीं होना चाहिए, सबसे फर्स्ट बात है। जो जब भी आप इस तरीके के आलू ले रहे हैं तो बस थोड़ा सा ये इस चीज़ का ध्यान रखें कि वो टाइट पीस हो। देखिए जैसे दबाने पे सौगी बिल्कुल भी नहीं है। आलू हमारा इस तरीके से होना चाहिए, बिल्कुल सौगी नहीं होना चाहिए। और देखिए इस तरीके की इसको बोलते हैं आइस बोलते हैं इसको पटेटो की। यहीं से छोटे छोटे जो है प्लांट्स, बेबी प्लांट बनना जो है स्टार्ट हो जाता है। तो जो हमारा आलू था मैंने अपना उसको काट के कुछ हिस्से जो है इस तरीके से निकाल लिए। इस तरीके से आप देखेंगे अमूमन आपके घरों में आलू ग्रो हो जाते होंगे किचन के अंदर। ये देखिए, ये देखिए तो इसमें कितना ज़्यादा अच्छे से ग्रो हो गया। ये देखिए लीव्स बनना भी स्टार्ट हो गई है। ये देखिए अगर मैं इसको बिल्कुल कैमरे के क्लोज में ये देखिए छोटी छोटी जो है इसके अंदर लीव्स बनना जो स्टार्ट हो गई है। ये देखिए इस तरीके से हमारे किचन में जो है आलू है, आपको कोई आलू का बीज लेने की ज़रूरत नहीं है। अमूमन हमारी किचन के अंदर ये आलू आपको मिल जाएगा और इसी से जो है हम पटेटो को ग्रो करेंगे। बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। बस आपको इतने से पीसेज ही कट करने हैं, पूरा आलू लेने की ज़रूरत नहीं है। इतने इतने से जहाँ पर ये आइज़ बनी है, बस इतना ध्यान रखना है कि आपकी ये जो इस तरीके की आइज़ बनी हुई है वो आपको लेनी है। इन्हें हम पटेटो की आइज़ बोलते हैं। और यहीं से नया प्लांट ग्रो होगा। अब इसको देखिए हम सॉइल के अंदर लगा देंगे और किस तरीके से इसकी सॉइल भी जो है हम तैयार करेंगे। बहुत आसानी के साथ जो है ये ग्रो हो जाएगा। मैंने इन्हें काट कर क्योंकि थोड़ा पानी में रख दिया था, क्योंकि मुझे टेरेस पर लेकर जाना भी इन्हें, वहाँ पर इन्हें सॉइल मेरी बिल्कुल रेडी है और मैं इन्हें ग्रो कर दूँगी। और आसानी के साथ देखिए आप इनको पटेटो को जो है ग्रो कर सकते हैं। मैंने पिछले बार भी ग्रो इस तरीके से किया था। हर साल मैं ग्रो करती हूँ, जब मेरे यहाँ इन दिनों में आलू जो है ग्रो हो जाता है इस तरीके से, तो मैं उन्हें अपने बैग्स वगैरह में लगा देती हूँ। और चलिए अब हम इन्हें जो है सॉइल के अंदर जो है ग्रो कर देंगे इन पटेटोज़ को। ये देखिए फ्रेंड्स, जो सॉइल है मेरी बिल्कुल रेडी है और इसमें मैंने जो है फिफ्टी परसेंट जो है गार्डन सॉइल आप ले लीजिए इसके अंदर। वैसे किसी भी तरह की सॉइल में जो है पटेटो ग्रो हो सकता है, बट उसके लिए सिर्फ आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, जो आपका सॉइल मीडियम वो सॉफ्ट होना चाहिए, क्योंकि नीचे की तरफ आलू जो है ग्रो होता है, तो ताकि आसानी के साथ आलू जो हमारा तैयार हो सके। ये देखिए मैंने इसे ग्रो बैग में लगा रही हूँ, पिछली बार जो मैंने लगाए थे बकेट के अंदर लगाया था। इस तरीके से देखिए आप कोई ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़े गमले की आपको ज़रूरत है, आप जो हमारे चावल के या आटे के जो बैग्स आते हैं, पॉली बैग्स आते हैं, उनके अंदर भी आप लगा सकते हैं। उसमें बहुत आसानी के साथ ग्रो हो सकता है। देखिए, मैं अगर बात करूँ तो इस समय तो मैंने सॉइल में लगा रही हूँ। इसमें जो फिफ्टी परसेंट सॉइल है और आप ट्वेंटी परसेंट जो है डस्ट और थर्टी परसेंट के लगभग इसमें कंपोस्ट मिक्स कर दीजिए और थोड़ा सा फंजीसाइड, नीम खली, जो भी, जो सारी चीज़ें हम थोड़ा बहुत ऐड करते हैं वो सॉइल में ऐड कर दीजिए। अब एक बार मैंने जो फर्स्ट टाइम ग्रो किया था, आप यकीन नहीं करेंगे, मैंने सिर्फ़ और सिर्फ अपने कचरे पे ग्रो कर दिया था। यानी कि नीचे मैंने पूरा कचरा अपना वेस्ट छत का था वो भरा था और उसके ऊपर जो है मैंने एक थोड़ी सी सॉइल की लेयर लगाई थी और बहुत बेहतरीन मुझे रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग सा था। तब से मैं जो रेगुलर आलू जो है ग्रो कर रही हूँ। इस तरीके से आप जो है सॉइल मीडिया को तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें फंजीसाइड ज़रूर ऐड कर दीजिए ताकि फंगस जो है हमारे बिल्कुल नहीं लगे इसको। ये फंजीसाइड है, थोड़ा सा अगर आप फंजीसाइड इसमें लगा लेंगे तो ये देखिए अक्सर क्या होता है, यहाँ का ये जो ये तो हिस्सा होता है थोड़ा सा सॉफ्ट होता है। अगर आप इस पर फंग फंजीसाइड, हालांकि मैंने फ़र्स्ट टाइम ग्रो किया तो कोई फंजीसाइड यूज़ नहीं किया था, आपके पास है तो बहुत बेहतर है, अच्छा सा हमें उसका रिज़ल्ट मिलता है। आपको कुछ नहीं करना, इस तरीके से थोड़ा सा फंजीसाइड इसमें आप अगर आप लगा लेंगे तो आपकी इसको हंड्रेड परसेंट सारे जो हमारे सीड्स हैं ये ग्रो हो जाएंगे इस तरीके से। और आपको सिर्फ इस तरीके से देखिए थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस करना है हमको और potato को इस तरीके से ग्रो कर देंगे, इस तरीके से। और देखिए इसकी आइज़ को हम जो है ऊपर रखेंगे, यानी कि जो ये हमारी आइज़ है इसकी, इसको हम ऊपर रखेंगे, इसे नहीं दबाएंगे सॉइल के अंदर। इस तरीके से आप इसे ग्रो कर दीजिए। ये देखिए इस इस तरीके से आप लगाएंगे, आइज़ को छोड़ दीजिए और पूरी सॉइल से इसे जो है कवर कर दीजिए। ये देखिए मैंने जो है अपने तीन सीड्स इसमें लगाए हैं क्योंकि ये धीरे धीरे ग्रो होकर काफ़ी जो फैल जाता है। तो अब मैं दूसरे ग्रो बैग में जो है मेरे अदर पीसेस है वो लगाऊंगी। ऐसा नहीं आपको सारे एक साथ ही जो है ग्रो नहीं करने, इन्हें आप अलग अलग छोटे छोटे पीस लगाओगे धीरे धीरे इनकी जो, ताकि इन्हें फैलने के लिए अच्छी सी जगह मिले। इस तरीके से आपके पास कोई भी थोड़ा सा इसके लिए थोड़ा गहरे पोट की ज़रूरत है, यानी कि 10 से 12 इंच की गमला अगर गमला है उसमें भी लगा सकते हैं आप। और मैं तो कहती हूँ कि अगर आप इसे इस तरीके से वेस्ट जो हमारे पॉली बैग्स वगैरह आते हैं उनके अंदर आप लगाएं तो बहुत आसानी के साथ जो है ग्रो हो जाता है। और इस तरीके से कुछ दिनों के बाद इसमें से आप देखेंगे छोटे-छोटे प्लांट्स जो है ग्रो होने स्टार्ट हो जाते हैं। इस तरीके से आप आलू को बहुत आसानी के साथ जो है ग्रो कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और देखिए इसके अपडेट के लिए हमें फरवरी तक वेट करना पड़ेगा क्योंकि तभी इसके जो है सारे प्लांट्स जो हैं ग्रो हो जाएंगे और हमारा potato बनकर तैयार हो जाएगा। हार्वेस्टिंग का वीडियो मैंने जो है पहले से ही अपलोड किया हुआ है, आप उसे देख सकते हैं। उसका लिंक भी मैं जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। Thank you.